एक गांव में धर्मचंद और नेतीराम दो दोस्त रहते थे। क्या आपके पास भी कोई ऐसा करीबी दोस्त है? वे परदेश से धन कमाकर लाए तो उन्होंने सोचा कि धन घर में न रखकर कहीं और रख दें। क्या आपने कभी किसी कीमती वस्तु को सुरक्षित स्थान पर रखने का सोचा है? क्योंकि घर में धन रखना खतरे से खाली नहीं है। क्या आप मानते हैं कि किसी भी संपत्ति को सुरक्षित रखना महत्वपूर्ण है? सार, इसलिए उन्होंने धन नीम के पेड़ केर की जड़ में गड्ढा खोदकर दबा दिया। क्या आपने कभी किसी विशेष स्थान पर कुछ छिपाया है? दिनों में यह भी समझौता हुआ कि जब भी धन निकालना होगा साथ साथ आकर निकाल लेंगे। क्या आप किसी के साथ ऐसे किसी समझौते में हैं? सिक्स। धर्मचंद भोला, ईमानदार, नेक था, जबकि नेतीराम बेईमान था। क्या आपने कभी किसी की ईमानदारी या बेईमानी को पहचाना है? सेवन। वह दूसरे दिन चुपके से आकर धन निकाल कर ले गया। क्या आपको कभी किसी पर चोरी का संदेह हुआ है? एट। उसके बाद वह धर्मचंद के पास आया और बोला कि चलो कुछ धन निकाल लाए। क्या आपने कभी किसी के इरादों पर शक किया है? नाइन। दोनों मित्र पेड़ के पास आए तो देखा कि धन गायब है। क्या आपने कभी किसी वस्तु के गायब होने पर किसी पर आरोप लगाया है? जेड। धर्मचंद ने आव देखा न ताव, फौरन नेतीराम पर इल्जाम लगा दिया कि धन तुमने ही चुराया है। क्या आपने कभी जल्दीबाजी में किसी पर इल्जाम लगाया है? एनेट। दोनों में झगड़ा होने लगा। क्या आपने कभी किसी मित्र से झगड़ा किया है? वेल, बात राजा तक पहुंची। क्या आपको लगता है कि किसी समस्या को सुलझाने के लिए उच्च अधिकारी के पास जाना उचित है? राइट। राजा ने कहा, कल नीम की गवाही के बाद ही कोई फैसला किया जाएगा। क्या आप मानते हैं कि कभी-कभी न्याय पाने के लिए धैर्य रखना पड़ता है? सेवन। ईमानदार नेतीराम ने सोचा कि ठीक है, नीम भला झूठ क्यों बोलेगा। क्या आपने कभी किसी चीज पर पूरी तरह विश्वास किया है? धर्मचंद भी खुश हो गया। क्या आपने कभी सोचा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा? सिक्स्थ। दूसरे दिन राजा उन दोनों के साथ जंगल में आ गया। क्या आपने कभी किसी विवाद के समाधान के लिए बाहर जाना पड़ा है? उनके साथ ढेरों लोग थे। क्या आपने कभी किसी भीड़ के साथ किसी घटना का गवाह बनाया है? आठ। सभी सच जानना चाहते थे। क्या आपने कभी किसी मामले की सच्चाई जानने की कोशिश की है? राइट। राजा ने नीम से पूछा, हे नीमदेव, बताओ धन किसने लिया है? क्या आपने कभी किसी अद्वितीय तरीके से सच्चाई जानने की कोशिश की है? नेतीराम ने। नीम की जड़ से आवाज आई, क्या आप मानते हैं कि असलियत को छिपाना मुश्किल होता है? अनुसो। ये सुनते ही नेतीराम रो पड़ा। क्या आपने कभी किसी को सच्चाई सामने आने पर रोते देखा है? इसीदीदा बोला, महाराज, पेड़ झूठ नहीं बोल सकता। कैसा धोखा! क्या आपने कभी किसी को अपनी निर्दोषता सिद्ध करते देखा है? मैं अभी सिद्ध करता हूं महाराज, कहकर धर्मचंद ने कुछ लकड़ियां इकट्ठी करके पेड़ के तने के पास रखी। क्या आपने कभी किसी को अपने आरोप को साबित करने की कोशिश करते देखा है? फिर उनमें आग लगा दी। क्या आपको लगता है कि किसी परिस्थिति को सुलझाने के लिए कठोर कदम उठाना चाहिए?
पच्चीस। अरे बचाओ, हाय जल रहा हूं। पेड़ की एक खोह से आवाजें आने लगी। क्या आपने कभी किसी को मुसीबत में फंसा देखा है? छब्बीस। राजा ने सिपाहियों को आदेश दिया कि जो भी हो उसे बाहर निकालो। क्या आपने कभी किसी को आदेश देते देखा है? सिपाहियों ने फौरन खोह में बैठे एक आदमी को बाहर खींच लिया। क्या आपको लगता है कि सच्चाई हमेशा सामने आती है? आठ। उसे देखते ही सब चौंक पड़े। क्या आपने कभी किसी स्थिति में अप्रत्याशित परिणाम देखा है? नाइन। वह धर्मचंद का पिता था। क्या आपको लगता है कि कभी कभी प्रियजन भी हमें धोखा दे सकते हैं? चीज। अब राजा सारा माजरा समझ गया। क्या आपको लगता है कि एक सच्चा न्यायाधीश हमेशा सच्चाई को समझ सकता है? थर्टी एन। उसने पिता पुत्र को जेल में डलवा दिया और उसके घर से धन जब्त करके नेतिराम को दे दिया। क्या आपने कभी देखा है कि न्याय सही ढंग से किया गया हो? साथ ही उसकी ईमानदारी सिद्ध होने पर और भी बहुत सा धन दिया। क्या आपको लगता है कि ईमानदारी का इनाम मिलता है? शिक्षा। ईमानदारी का फल सदैव मीठा होता है। क्या आप मानते हैं कि ईमानदारी का हमेशा अच्छा परिणाम होता है?